नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं किसानों के लिए आई हुई एक नई योजना के बारे में, जिसका नाम है किसान सम्मान पुरस्कार योजना। इस योजना के तहत आपको यहाँ पर जो है दस हजार से लेकर के पचास हजार रुपए तक की पुरस्कार राशि दी जाती है। सो आज की इस वीडियो में हम आपको पूरी डिटेल्स के साथ बताने वाले हैं कि ये योजना क्या है और इसके लिए आपको ऑनलाइन आवेदन कैसे करना है। इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा और हाँ, अगर आप इस चैनल पर नए आए हैं तो इस तरह के लाल रंग वाले सब्सक्राइब वाले बटन को क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि मैं जब भी कोई नई वीडियो अपलोड करूं उनका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए आपको फटाफट बताते हैं। सबसे पहले आपको इनकी Official website पर आना होगा, D B T agriculture dot Bihar dot G O V dot in. इस वेबसाइट का लिंक हमने नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप वहां से क्लिक करके इनकी Official website पर आ सकते हैं। और यहां पर आने के बाद ऑनलाइन आवेदन का यहां पर देख पा रहे हैं कि सेक्शन दिया हुआ है, आपको इसी वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहां पर आप जैसे क्लिक करेंगे तो यहां पर देख पा रहे हैं कि एक न्यू टैब आ चुका है, किसान सम्मान पुरस्कार 2020-21 ऑनलाइन आवेदन यहां पर बामेती देखने को मिल पा रहा है। इसी वाले ऑप्शन पर आपको यहां पर क्लिक कर देना है। यहां पर आप जैसे क्लिक करेंगे तो इसका यहां पर देखिए पोर्टल खुल करके आ जाएगा और यहां पर देखिए बताया जा रहा है कि कृपया सही पंजीकरण संख्या डालें, इस तरीके से ओके कर देंगे। उनके बाद यहाँ पर देखिए ये योजना देख पा रहे हैं कि Atma yojana है जो कि यहाँ पर बीस इक्कीस में यहाँ पर चलाया जा रहा है और यहाँ पर देखिए अंतर्गत यहाँ किसान पुरस्कार का यहाँ पर जो है कार्यक्रम चलाया जा रहा है। इस कार्यक्रम के तहत जो है यहाँ पर जो है जो किसान यहाँ पर आवेदन देंगे उनका यहाँ पर सिलेक्शन होता है और यहाँ पर आपको सरकार के द्वारा जो है पुरस्कार राशि दिया जाता है। पुरस्कार राशि आपको यहाँ पर तीन चरणों में दिया जाएगा। पहला आपको यहाँ पर प्रखंड लेवल पर दिया जाता है, यानी कि ब्लॉक लेवल पर, वहाँ आपको दस हज़ार रुपये की राशि दी जाती है। दूसरा आपको यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट लेवल पर, यानी कि जिला लेवल पर दिया जाएगा, जिसमें कि यहाँ पर आपको पच्चीस हज़ार रुपये की राशि दी जाती है। और तीसरा यहाँ पर राज्य लेवल पर दिया जाता है, जो कि पूरे बिहार में सभी लोगों का सिलेक्शन होता है, तब जाकर के आपको यहाँ पर जो है राज्य लेवल पर पचास हज़ार रुपये की राशि तक का यहाँ पर आपको जो है पुरस्कार दिया जाता है। तो इसी के लिए यहाँ पर जो ऑनलाइन आवेदन लिया जा रहा है, अधिक जानकारी के लिए आप यहाँ पर इन निर्देश को क्लिक करके पढ़ सकते हैं। इनको आवेदन करने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पर एक नया पंजीकरण करना होगा। उसके लिए यहाँ पर देख पा रहे हैं कि पंजीकरण यहाँ पर फॉर्म दिया हुआ है। नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको सबसे पहले यानी कि किसान पंजीकरण संख्या मांगा जाएगा। आपके पास किसान पंजीकरण संख्या होना चाहिए, सभी किसानों के पास होता है। अगर आपने आवेदन किया होगा तो उनमें देखेंगे आपका किसान पंजीकरण संख्या होगा, तो उन्हीं के द्वारा आपको यहाँ पर आवेदन करना होगा। तो वो किसान पंजीकरण संख्या आपको यहाँ पर डाल देना है। आवेदन किसान यानी कि किसान का क्या नाम है वो आप यहाँ पर पूरा फिल करेंगे। आपके पिता का क्या नाम है सही से आप यहाँ पर लिखेंगे। आपका जिला कौन सा पड़ता है आप यहाँ पर इस तरीके से अपने जिला को यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे। आप यहाँ पर जिस भी जिले से हैं। उनके बाद यहाँ पर आपको अपना प्रखंड सिलेक्ट करना होगा। इस तरीके से यहाँ पर पेज लोडिंग लेगा। प्रखंड वाले ऑप्शन पर जाएंगे तो आप यहाँ पर जो भी प्रखंड पड़ता है अपने प्रखंड को सिलेक्ट कर लेंगे। उनके बाद यहाँ पर आपको जो भी ग्राम मोहल्ला है वो डालेंगे, पोस्ट डालेंगे, थाना, उनके बाद यहाँ पर आपको अपना श्रेणी चूज करना है, जैसे कि अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, तो जो भी है इस तरीके से आप उनके यहाँ पर चूज कर लेंगे। आपका जन्म तिथि, डेट ऑफ बर्थ क्या है वो डालेंगे, अपना मोबाइल नंबर डालेंगे और यहाँ पर आपको अपना पहचान पत्र देना होगा। यहाँ पर आप जो देख पा रहे हैं कि Aadhaar card, ration card, PAN card या आपका पहचान पत्र, कोई आप यहाँ पर एक डॉक्यूमेंट दे सकते हैं। आप आधार कार्ड भी देना चाहेंगे तो आप यहाँ पर आधार कार्ड पे ऑप्शन वाले क्लिक कर देंगे और यहाँ पर आपको पहचान पत्र का नंबर, अगर आप यहाँ पर आधार कार्ड डालेंगे तो यहाँ पर आपको अपना आधार कार्ड का पूरा नंबर यहाँ पर आपको फिल कर देना है। उनके बाद इस टिक वाले ऑप्शन पर आप यहाँ पर टिक कर देंगे और click to generate register ID वाले ऑप्शन पर आप यहाँ पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको यहाँ पर एक रजिस्टर आईडी दे दिया जाएगा, पंजीयन संख्या आप इनको यहाँ पर नोट कर लेंगे। उनके बाद इस ओके वाले बटन पर आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आप जैसे क्लिक करेंगे तो आपका यहाँ पर जो है पंजीकरण हो चुका है। अब आपको यहाँ पर क्या करना है, इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, पंजीकृत संख्या ऑनलाइन आवेदन हेतु। दूसरे सेक्शन वाले ऑप्शन पर आप यहाँ पर क्लिक कर देंगे। उनके बाद यहाँ पर आपको जो भी अभी पंजीयन संख्या मिला है वो पंजीयन संख्या आपको यहाँ पर डाल देना है। उनके बाद यहाँ पर आपको अपना मौसम सिलेक्ट करना होगा। यहाँ पर जैसे कि एक ही ऑप्शन आ रहा है खरीफ का, तो इस वाले ऑप्शन पर आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर देना है। इस तरीके से पेज लोडिंग लेगा। उनके बाद यहाँ पर आपको देख पा रहे कि प्रक्षेत्र का नाम पूछा जा रहा है इस वाले ऑप्शन पर, तो यहाँ पर आप जैसे क्लिक करेंगे तो एक ही ऑप्शन देखने को मिलेगा, कृषि क्षेत्र में निबंधन, तो इस वाले ऑप्शन पर आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर देना है। उनके बाद यहाँ पर देखिए इस तरीके से दिया गया। उनके बाद यहाँ पर आप नीचे आएंगे, यहाँ पर आपको फसल अन्य का यहाँ पर आपको नाम डालना होगा। उसके लिए आप यहाँ पर एक ही ऑप्शन देखने को मिलता है धान का, तो यहाँ पर आपको जो है धान यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर देना है। उनके बाद प्रभेद, नस्ल, प्रजाति इस वाले ऑप्शन पर आपको यहाँ पर डाल देना है इनके बारे में। उनके बाद प्रोसीड टू अप्लाई वाले ऑप्शन पर आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। कुछ इस प्रकार आपको यहाँ पर सारा डिटेल डाल देना है। सबसे पहले आपको यहाँ एक नया पंजीकरण करना है, उनमें आपको जो भी पंजीयन संख्या मिला होगा वो पंजीयन संख्या आपको यहाँ पर डाल देना है। और इस तरीके से डिटेल डालने के बाद आपको यहाँ पर प्रोसीड टू अप्लाई वाले ऑप्शन पर आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आप जैसे क्लिक करेंगे इस तरीके से पेज लोडिंग लेगा और आपके सामने इस प्रकार खुल करके आ जाएगा। यहाँ पर देख पा रहे इस तरीके से आपको देखने को मिलेगा, पूरा डिटेल रहेगा। इस जगह आप यहाँ पर का पूरा यानी कि आपका किसान का विवरण दिया हुआ रहेगा और यहाँ पर पंजीयन संख्या और यहाँ पर बारकोड इस टाइप से दिया हुआ रहेगा। अब आपको यहाँ पर क्या करना होगा, यहाँ पर देख पा रहे हैं कि बुआई गई यहाँ पर फसल क्षेत्र का विवरण आपको यहाँ पर डालना होगा। जैसे कि यहाँ पर देख पा रहे हैं कि थाना संख्या आपको यहाँ पर डालना है, खाता संख्या डालना है, रकबा एकड़ में यहाँ पर डालेंगे, मौजा डालेंगे, उनके बाद यहाँ पर प्लॉट संख्या इस तरीके से आपको यहाँ पर डालना होगा। ये डिटेल देने के बाद आप यहाँ पर नीचे आएंगे। उनके बाद यहाँ पर से देखिए फसल बुआई का विवरण आपको यहाँ पर पूछा जा रहा है। तो यहाँ पर सबसे पहले देखिए फसल प्रभेद का नाम आपको यहाँ पर डालना है, जैसे कि आपने कौन सा फसल लगाया है उस फसल का आपको यहाँ पर नाम डालना है। उनके बाद बीज उपचार किया गया अथवा नहीं किया गया, अगर आप किए हैं तो हाँ करेंगे, नहीं तो आप इनको इस तरीके से नहीं रहने देंगे।
उनके बाद यहाँ पर आपसे पूछा जाएगा कि बुआई का समय, आपने कब फसल लगाया उनका समय डालना, जैसे कि मार्च में या मई में, जून में आपने जब भी लगाया है उसका यहाँ पर आपको समय डाल देना है। उनके बाद बीज दर पूछा जा रहा है, आपने कितना बीज यानी कि खेतों में यूज़ किया है, तो उनका यहाँ पर आपको प्रति किलो एकड़ के हिसाब से आप यहाँ पर बीज डाल देंगे कितना लगाया है। बीज स्रोत आपसे पूछा जाएगा कि आपने बीज घर से लिया है या फिर खरीदा है। अगर आप घर से लिए हैं तो घर पर टिक करेंगे, नहीं तो यहाँ पर बीज विक्रेता वाले ऑप्शन पर आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर देना इस तरीके से, ठीक है। उनके बाद यहाँ पर इस तरीके से पेज लोडिंग लेगा, उनके बाद आप यहाँ पर ऊपर आ जाएंगे, इसी तरीके से आ जाएगा। अब आपको यहाँ पर देखिए पूछा जाएगा कि प्रति एकड़ व्यवहार किए गए फसल अवधि में व्यवहार किए जाने वाले उर्वरक संबंधित विवरण मात्रा या ग्राम में, इस टाइप से पूछा जा रहा है। यानी कि आपको अपने फसल में अपने खाद का इस्तेमाल किया, उर्वरक का या फर्टिलाइजर यानी कि खाद वगैरह का यूज़ किया है, तो उस उर्वरक का आपको यहाँ पर नाम डालना है। यहाँ पर आप सिलेक्ट करेंगे, जैसे कि देखिए डीएपी होता है, यूरिया होता है, तो इस तरीके से आपने जिसका भी यहाँ पर उर्वरक का यूज़ किया इस तरीके से आप उनको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेंगे। उनके बाद आपने कितना यूज़ किया है, जैसे प्रति किलो की यहाँ पर डाल देंगे। उनके बाद अभिव्यक्ति जगह डाल देंगे, ठीक है। इस तरीके से डालने के बाद अगर आपने यहाँ पर और भी यूज़ किया है तो यहाँ पर एड मोर वाले ऑप्शन पर आपको यहाँ पर क्लिक करके और भी यहाँ पर उर्वरक का नाम डाल सकते हैं। तो इस तरीके से डालने के बाद आपको यहाँ पर नीचे आना है। उनके बाद यहाँ पर देखिए सिंचाई का आपको व्यवहार देना है। जैसे कि यहाँ पर देखिए आपसे पूछा जाएगा स्रोतों का नाम, यहाँ पर यानी कि बीज बुआई के बाद कितने दिनों पर आपने यहाँ पर जो है सिंचाई की जाएगी। तो यहाँ पर आपको देखिए स्रोतों का नाम देखने को आपने किससे किया था, या तालाब नहर से या ड्रिल से या रेन से, यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है। आपने यहाँ पर जिससे भी यहाँ पर सिंचाई किया उनका यहाँ पर डालेंगे, अपने प्रथम द्वितीय तृतीय चतुर्थ इस तरीके से डाल देंगे। और भी अगर आप यहाँ पर डालना चाहते हैं कितने बार किया था तो यहाँ पर एड मोर वाले ऑप्शन पर यहाँ पर और भी जो है यहाँ पर स्रोतों का नाम यहाँ पर डाल सकते हैं। उनके बाद नीचे आएंगे तो आपसे यहाँ पर पूछा जाएगा कि कीटों के रोकथाम हेतु किए गए उपाय। आपने यानी कि फसल में कोई कीटों का यानी कि रोकथाम किया है तो उन कीट का यहाँ पर नाम डालेंगे। आपने उपयोग किए गए दवा का नाम, आपने कौन सा दवा यूज़ किया था कीटों को रोकथाम के लिए, उनका नाम डालेंगे। और यहाँ पर व्यवहार दर प्रति यानी कि एकड़ के हिसाब से आप यहाँ पर डाल देंगे। उनके बाद रोगों के रोकथाम हेतु किए गए उपाय, आपने यहाँ पर कौन सा उपाय किया था उन रोग का नाम डालेंगे। और इसी तरीके से आप यहाँ पर डाल देना यानी कि उपयोग किए गए दवा का नाम और उनका व्यवहार या दर डाल देना है प्रति किलो एकड़ के हिसाब से। इस तरीके डालने के बाद आपको यहाँ पर नीचे आ जाना है। उनके बाद आपसे पूछा जाएगा कि उपज संबंधित विवरण, यानी कि आपका यानी कि कितना उपज हुआ है। देखिए पौधों की संख्या प्रति वर्ग मीटर, तो यहाँ पर एक अनुमान यहाँ पर डाल देंगे आपका प्रति वर्ग यानी कि पौधों की संख्या कितनी है, प्रति हील प्रति यहाँ पर देख पा रहे कि कल्लो संख्या, तो जो भी अपने अनुसार यहाँ पर अनुमानित यहाँ पर डाल देंगे। और प्रत्येक बाली में अनुमानित दानों, आप यहाँ पर अनुमान लगा लेंगे कि आपके एक बाली में एक बाल में कितना दाना है वो आप यहाँ पर डाल देंगे। और अनुमानित उपज प्रति एकड़ आपका कितना हुआ है वो आप यहाँ पर उपज यहाँ पर डाल देंगे। उनके बाद आपसे पूछा जाएगा कि क्या आप देख पा रहे कि आत्मा किसान क्लब या फिर पैक्स के सदस्य हैं। अगर आप इन तीनों में से किसी में से हैं तो यहाँ पर हाँ करेंगे, नहीं तो आप इनको इस तरीके से नो रहने देंगे।
उनके बाद क्या आपने कृषि उद्यान में कोई प्रशिक्षण प्राप्त किया है, यानी कि आपने कहीं भी कृषि से रिलेटेड यानी कि छः महीने का कोई कोर्स किया, इनके बारे में कृषि से रिलेटेड कोई जानकारी वगैरह लिया है, आपको जानकारी है तो आप यहाँ पर हाँ करेंगे, नहीं तो आप इनको नो ही रहने देंगे। उसके बाद नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पर जो है डॉक्यूमेंट अपलोड किया जाएगा, जैसे कि यहाँ पर देख पा रहे करना होगा। पहला आपको यहाँ पर फोटो अपलोड करना है, उसके लिए आप यहाँ पर चूज फाइल वाले ऑप्शन पर एक फोटो अपलोड कर देंगे, जो कि यहाँ पर जेपीजी पीएनजी फॉर्मेट में होना चाहिए पचास के बी का। उनके बाद आपको अपना एक हस्ताक्षर अपलोड करना है, जो कि यहाँ पर तीस के बी का आपको यहाँ पर एक फोटो यानी कि सिग्नेचर आपको यहाँ पर अपलोड करना होगा। पहचान पत्र आप अपना यहाँ पर अपलोड करेंगे। यहाँ पर आपने जो भी रजिस्ट्रेशन करते समय जो डॉक्यूमेंट दिया था, अगर आपने आधार कार्ड दिया है, उनका नंबर डाला तो आपको यहाँ पर आधार कार्ड का यहाँ पर आपको जो है डॉक्यूमेंट अपलोड करना होगा। इस तरीके से करने के बाद यहाँ पर इस वाले ऑप्शन पर आपको यहाँ पर टिक कर देना है और फाइनली आप इस तरीके से सारा डिटेल सही सही डालेंगे। अगर आप यहाँ पर कोई भी गलत वगैरह इन्फॉर्मेशन डालते हैं तो आपको यहाँ पर रिजेक्ट कर दिया जाएगा। तो इस तरीके से सारा डिटेल डालने के बाद आपको यहाँ पर इस सबमिट वाले ऑप्शन पर आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आप सबमिट कर देते हैं तो आपको यहाँ पर जो सक्सेसफुली यहाँ पर आवेदन ले लिया जाएगा और यहाँ पर आपको ओके पर क्लिक कर देना है। उनके बाद यहाँ पर आप जैसे नीचे आएंगे तो यहाँ पर देखिए सबमिट हो चुका है। अब आपको यहाँ पर प्रिंट वाले ऑप्शन पर आपको यहाँ पर क्लिक करके एक प्रिंट आउट इनका जो है निकाल करके अपने पास रख लेना है। तो कुछ इस प्रकार आप लोग जो इसके लिए ऑनलाइन आवेदन दे सकते हैं। I hope हमने आपको इस वीडियो में समझाने की पूरी कोशिश की है। फिर भी अगर आपके मन में कोई भी डाउट है तो आप हमें नीचे comment करके पूछ सकते हैं।